Welcome back to my YouTube channel world literature. आज हम एक शॉर्ट स्टोरी को डिस्कस करने वाले हैं जो कि है gold from the grave by Annabhau Sathe. ये इनका मराठी नेम है तो इस वजह से अन्ना भाऊ या फिर अन्ना भाऊ साठे जैसे आपकी प्रोनाउंसिएशन है आप उसको प्रोनाउंस कर सकते हैं। Gold from the grave की अगर बात करें तो बहुत ही अमेजिंग शॉर्ट स्टोरी है। लिटरेचर बहुत कम ऐसा मिलता है जिसके अंदर हमें इतनी अमेजिंग स्टोरीज़ मिले हैं या फिर कुछ ऐसी स्टोरीज़ मिले जिसके अंदर कोई मॉरल लेसन हो या फिर सोसाइटी को दिखाया गया हो जिसके अंदर। इसमें भी जो है वो ट्वेंटी सेंचुरी को दिखाया गया है कि उस टाइम पे जो इंडिया मुंबई है या फिर उस टाइम पे उसको बॉम्बे कहा जाता था, तो वहाँ की कंडीशन क्या थी, वहाँ पे जो करेक्टर है हमारा नरेटर है प्रोटैगनिस्ट है उसकी क्या कंडीशन थी, उन सब सिचुएशन में अपना लेक्चर जो है वो हम लोग स्टार्ट करते हैं। इसमें बहुत सारी ऐसी चीज़ें हैं जो कि बहुत डिटेल से जानने वाले अपने राइटर को डिस्कस करेंगे जिनकी बर्थ हुई थी वन अगस्त 1920 में, इनकी डेथ हुई थी 18 जुलाई 1969 में। इनको अन्ना भाऊ साठे जो है वो कहा जाता था। सोशल रिफॉर्मर थे, फोक पोइट थे और राइटर थे। इंडिया में ये बहुत ज़्यादा फेमस थे। अगर इनकी बर्थ की बात करें तो एज अ दलित इनकी बर्थ हुई थी और अनटचेबल कम्युनिटी में बर्थ हुई थी। अनटचेबल जो कम्युनिटी है वो कम्युनिटी थी जिसको टच करना जो है वो सिन समझा जाता था उस टाइम पे, तो उस कम्युनिटी में इनकी बर्थ हुई। इनकी अपब्रिंगिंग जिस तरह से हुई और जो इनकी आइडेंटिटी डेवलप हुई, एज अ अनटचेबल कम्युनिटी में पैदा होना और उसके अंदर सर्वाइव करना और उसमें अपब्रिंगिंग होना ऑब्वियसली आपकी आइडेंटिटी पर एक क्वेश्चन मार्क होता है। और इस तरह से जब आप अपनी आइडेंटिटी पर क्वेश्चन मार्क लेकर बड़े होते हो तो उस वजह से आपका राइटिंग करियर या फिर आपका जो भी प्रोफेशन है उस पर बहुत ज़्यादा असर पड़ता है। इसी तरह हमारे राइटर अगर साठे की बात करें तो इनका जो राइटिंग करियर था या फिर पॉलिटिकल एक्टिविज़म था वो इसी वजह से हुआ था क्योंकि उनकी अपब्रिंगिंग ही ऐसी कम्युनिटी में हुई थी जिसकी आइडेंटिटी को क्वेश्चन किया जाता था, जिनको जो है वो अच्छा नहीं कंसीडर किया जाता था उस टाइम पे। इनको फादर ऑफ दलित लिटरेचर भी कहा जाता है क्योंकि इन्होंने महाराष्ट्र जो मूवमेंट थी उसके अंदर अपना सिग्निफिकेंट रोल प्ले किया था। Gold from the grave का इंट्रोडक्शन हम पहले डिस्कस कर लेते हैं। ये जो स्टोरी है वो अर्ली जो ट्वेंटी सेंचुरी थी उसमें लिखी गई थी। उस टाइम का ये टाइम पीरियड है, मुंबई का ये टाइम पीरियड है। उस टाइम पे मुंबई को बॉम्बे कहा जाता था। Gold from the grave के हम सबसे पहले करेक्टर्स को डिस्कस करते हैं। पहला करेक्टर है भीमा का। इसकी स्पेलिंग जो है वो आप अपनी बुक के अकॉर्डिंग जो है वो चेक कर लीजिएगा। भीमा जो है वो हमारा मेन करेक्टर है जो कि एक वर्कर है, जो कि एक पुअर क्लास को यहाँ पे रिप्रेजेंट करता है। उसके बाद उसकी एक डॉटर है नर्मदा और उसकी एक वाइफ है भीमा की जो कि उसको हर गलत काम से हमेशा रोकती रहती है, लेकिन भीमा जो है वो कभी भी उसकी बात को नहीं सुनता है क्योंकि भीमा जो है वो ओनली ब्रेड विनर है अपनी फैमिली का इस स्टोरी के अंदर। अब जो है वो इस स्टोरी को हम लोग डिस्कस कर लेते हैं, इसकी summary को देखते हैं। आर्ट इस तरह से होती है, भीमा जो कि एक स्ट्रॉन्ग मैन है, फेयरलेस मैन है और ब्रेव मैन है, वो जो है वो जंगल के पास एक सिटी में मूव ऑन कर जाता है क्योंकि बॉम्बे में बॉम्बे में उसको जो है वो कोई जॉब नहीं मिली होती। जॉब ना मिलने की वजह से उसको एक स्टोन क्वेरी वर्कर के तौर पर एक जॉब मिलती है, मीन्स कि ज़मीन से पत्थर वगैरह निकालना, एक माइन होती है वहाँ पे इसको काम मिल जाता है।
अपनी जॉब के साथ ये बहुत ज़्यादा सिंसियर होता है, लेकिन वो जो क्वेरी है ना वो बंद हो जाती है किसी ना किसी वजह से और ये जॉबलेस हो जाता है। अब जॉबलेस होने के बाद अब इसको फ़िक्र थी कि मैं अपनी फैमिली को क्या खिलाऊंगा, क्या पिलाऊंगा। मीन्स कि एक पुअर मैन के लिए तो यही एक क्वेश्चन होता है कि अब उसकी नेक्स्ट डे की जो ब्रेड है, जो उसका मील है, जो उसका फूड है, वो कहाँ से आना है। उसकी तो सिर्फ यही नीड्स होती हैं, बेसिक नीड्स जो हैं वो एक फूड है जो कि प्राइमरी नीड है। अब उसको कहाँ से पूरा करना है, इसके माइंड में ये सब कुछ था। और ये ना हो कि उसकी फैमिली जो है वही स्टारवेशन की वजह से कहीं उसकी डेथ ना हो जाए उसकी फैमिली की, उसको ये भी फेयर्स थे उसके माइंड में। अब जो भीमा है ना वो एक नया काम जो है वो उसकी सर्च करता है। अब वो नया काम ये है कि जितनी भी डेड बॉडीज़ हैं जिनको जलाया जाता है, जो कि डिफरेंट रिलीजन में है कि वो अपनी डेड बॉडीज़ को जलाते हैं फायर के साथ, या फिर कुछ जो है वो अपनी डेड बॉडीज़ को जस्ट ग्रेव में जो है वो बरीड करते हैं। ये डिफरेंट डिफरेंट जैसी नॉर्म्स हैं जिस भी कल्चर में है। तो अब ये जाता है ग्रेव यार्ड में। ग्रेव यार्ड में जाकर क्या करता है, गोल्ड सर्च करता है कि जितनी भी ग्रेव्स हैं, जितनी भी कब्रें वहाँ पे बनी हुई हैं, एक कब्रिस्तान के अंदर वहाँ जाता है और वहाँ जाके जितने भी अमीर लोग हैं जिनकी डेथ हो चुकी है उनकी कब्रों को खोदना ही शुरू करता है और वहाँ से गोल्ड निकालता है उनकी कब्र के अंदर से। जब गोल्ड को उन डेड बॉडीज़ में से निकालना स्टार्ट करता है तो वो देखता है कि जो गोल्ड है ना वो मेल्ट हुआ है, क्योंकि हीट बहुत ज़्यादा थी, क्योंकि जब डेड बॉडीज़ को जलाया जाता है तो उसकी हीट बहुत ज़्यादा होती है, उस वजह से गोल्ड जो है वो मेल्ट हो जाता है। तो अब जो गोल्ड मेल्ट होता है ना तो वो उसकी हड्डियों के साथ जुड़ जाता है, तो उसको बहुत डिफ़िकल्टी होती है उस गोल्ड को निकालने में। तो फिर ये बॉन्स को जो है वो ऐश से अलहदा करता है, वो जो राख होती है डेड बॉडी की, और उसमें से जो है ना वो गोल्ड को झाड़ झाड़ कर उसके जो ग्रेन्स है, छोटे छोटे पार्टिकल्स हैं, उनको निकालता है ताकि मैं इसको बेच कर जो है वो मेरे पास कुछ पैसे आएंगे और जो मैं वो खाना जो है वो अपने घर पर लेके जा सकूँ। भीमा जब उन डेड बॉडीज़ में से गोल्ड निकालता है तो वो एक लाइन कहता है कि only the rich should die to help the poor live, कि जब वैसे तो अमीर लोग जो हैं वो गरीबों को कुछ देते नहीं हैं, लेकिन जब गरीब अमीर लोग मरते हैं तो वो गरीबों के लिए कुछ ना कुछ उनको दे सकते हैं। जैसे कि जो भीमा को गोल्ड है वो मिल रहा है, मीन्स कि जो रिच की डेथ है वो भी एक ब्लेसिंग है एक पुअर मैन के लिए। ये जो उस टाइम की मुंबई की कंडीशन जो कि एक डीप मैसेज है यहाँ हमें मिलता है इस लाइन से। अब उसके बाद क्या होता है कि इसकी जो लाइफ है वो टोटली उन डेड बॉडीज़ के साथ चेंज हो जाती है, हमेशा उनके साथ रहता है, वहाँ से जो है वो गोल्ड निकालता रहता है, बहुत ज़्यादा जो है वो उसके अंदर डीपर चला जाता है इन सब चीज़ों के अंदर। भीमा की जो वाइफ है वो डिस्गस्ट को शो करवाती है, फेयर को शो करवाती है और वो उसको कहती है कि ये काम जो है ये बिज़नेस गलत है, रॉन्ग है, इसको छोड़ देना चाहिए। बट भीमा जो है वो उसको कहता है कि जो उसको अब सर्वाइवल के लिए जो है वो ये काम करना पड़ेगा। भीमा जो है वो आर्ग्यू करता है कि जो बॉम्बे है वो इससे भी ज़्यादा गोस्ट और मॉन्स्टर से भरा हुआ है इन ग्रेवयार्ड्स की बजाय। अब यहाँ पे भी एक नेक्स्ट मैसेज हमें मिलता है कि जो गोस्ट एंड मॉन्स्टर्स हैं वो एक इमेजिनरी वर्ड्स तो हो सकते हैं, लेकिन बॉम्बे के अंदर इन सब चीज़ों का होना मीन्स कि रिच क्लास, हम जो पुअर क्लास को जो है वो हमेशा रिप्रेस्ड करती है, सुप्रेस्ड करती है, या फिर उनको जो है वो कुछ देती नहीं है कि जो पुअर क्लास है वो अपना सर्वाइवल कर सके। उन्हें जो है वो अपनी ब्रेड अर्निंग के लिए बहुत जो है वो रॉन्ग डिसीजंस लेने पड़ते हैं, बहुत गलत काम करने पड़ते हैं। भीमा इतने टाइम से ये काम कर रहा होता है, लेकिन फर्स्ट टाइम जो है ना वो उसको फेयर फील होता है। वो इस वजह से उस जब वो जाता है ना वो उन ग्रेवयार्ड्स के पास, तो वहाँ पे उसको स्ट्रेंज साउंड सुनने को मिलता है और सुपर नेचुरल जो चीज़ें हैं उसको वो भी वहाँ पे नज़र आती हैं। उसके बाद होता है क्या है कि वहाँ पे जैकल्स आ जाते हैं जो कि एनिमल्स होते हैं जो डेड बॉडीज़ को खाते हैं, तो उनके साथ इसकी फ़ाइट होती है। वो भी जो है वो इसी काम के लिए आए होते हैं कि वो डेड बॉडीज़ को खाएं और अपनी जो भूख है उसको मिटाएं। लेकिन जो भीमा है वो तो यहाँ पे गोल्ड के लिए आया है। भीमा जो है वो इनको जो है वो इन डेड बॉडी से दूर रखने में जो है वो सक्सेसफुल हो जाता है और अगेन जो है अपना डिगिंग का जो प्रोसेस है वो जारी रहे। बच के उन एनिमल से इसको ना एक रिंग मिलती है, एक डेड बॉडी होती है उसके माउथ के अंदर। अब ये उस रिंग को जो है वहाँ से निकाल लेता है और अपने हैंड को ना और अंदर लेके जाता है, मे बी जो है ना वो कोई चीज़ मुझे और मिल जाए। लेकिन होता यह है कि वहाँ पे बहुत सारे जो है ना लोग आना स्टार्ट हो जाते हैं उस उन ग्रेवयार्ड्स के पास, क्योंकि यहाँ पे ऐसी एक्टिविटीज़ हो रही हैं तो लोग भी वहाँ पे आना शुरू हो जाते हैं। अब जो भीमा है वो बहुत ज़्यादा डर जाता है कि मे बी कहीं मुझे लोग देख ना लें और देन मुझे जो है वो पुलिस ना पकड़ ले। इन सब फेयर्स में इसका जो हैंड है ना वो उसके मुंह के अंदर जो है वो फंस जाता है और ये उसको निकाल नहीं पाता है और बहुत मुश्किल से उसके साथ जो है वो स्ट्राइक करके ना जब ये निकालता है तो इसकी जो सारी फिंगर्स हैं वो जो है वो ज़ख्मी हो जाती हैं और उसकी वजह से ना इसकी फिंगर्स को जो है वो काटना पड़ता है। ये अपने घर में आता है और इसकी जो कंडीशन है वो बहुत जो है वो क्रिटिकल होती है, मीन्स कि इसको हाई फीवर होता है और उसकी जो हैंड्स की फिंगर्स की कंडीशन है वो भी बहुत ज़्यादा बुरी होती है। इसकी जो फिंगर्स है उनको जो है वो कट करना पड़ता है, इसकी बॉडी के बॉडी से अलहदा करना पड़ता है। इसकी फिंगर्स को जब कट करना पड़ता है तो भीमा जो है वो बहुत ज़्यादा पेन में होता है और उसका ये जो लॉस हुआ होता है उसकी फिंगर्स का, उसकी वजह से ये बहुत ज़्यादा जो है वो डिवास्टेटेड होता है। मीन्स कि अब जो उसका एक ही उसके पास एक चीज़ थी इम्पॉर्टेंट, उसके हैंड्स, उसके फिंगर्स, जिसकी हेल्प से वो कोई काम करता था, जिसकी हेल्प से जो है वो अपने घर के लिए जो है फूड लाता था, मील लेके आता था, और जो क्वेरी का वर्क था ना काम, जो स्टोन जहाँ से वो निकालते थे, उसके लिए भी फिंगर्स का होना बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट था। तो इन सब चीज़ों के लिए अब जो है उसकी फिंगर्स नहीं रहीं और यहाँ पे जो है वो स्टोरी एंड हो जाती है जब उसकी फिंगर्स को कट कर दिया जाता है। ये थी हमारे आज की स्टोरी। इसके थीम्स को पहले हम लोग डिस्कस कर लेते हैं। इसके मेजर थीम्स में पॉवर्टी है। पॉवर्टी जो कि भीमा का करैक्टर हमें शो करवाता है थ्रू आउट द स्टोरी कि किस तरह से वो उसकी जॉब गई, जॉब के बाद उसको और कोई काम ही नहीं मिल रहा था। बॉम्बे इतना बड़ा सिटी है, उस उसमें भी उसको कोई काम नहीं मिल रहा था। उसके बाद स्टेटस ऑफ सब ऑल्टरनेटिव, इस जो सब ऑल्टरनेटिव का जब भी हम कॉन्सेप्ट पढ़ते हैं तो गायत्री स्पीवक का जो एक कॉन्सेप्ट था पुअर वाला, वो बहुत मेन है इसके अंदर कि जो अपर क्लास है वो कभी भी हेल्प नहीं करती अपनी पुअर क्लास की कि उनको उनकी लाइफ को मेंटेन करने में, मैनेज करने में चीज़ों में। उसके बाद मटेरियलिज्म, क्योंकि आज की बिटर रियलिटी है हमारी सोसाइटी की कि हमारी जो वर्ल्ड है वो मटेरियलिस्टिक हो चुकी है, मटेरियलिज्म की तरफ जा चुकी है। लोग जो हैं वो मटेरियलिस्टिक चीज़ों पे अब डिपेंड करना शुरू करते हैं। और लॉस जो है हमारा लास्ट थीम है, जो कि भीमा की फिंगर्स जो हैं उनका लॉस हुआ, जिसकी वजह से अब वो कोई काम भी नहीं कर सकता। ये था आज का हमारा लेक्चर। आई होप कि आपको ये वीडियो जो है वो पसंद आई होगी। वीडियो को लाइक और शेयर और चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिएगा। Thanks for watching my channel.